नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों J R F 2021 Hindi की तैयारियों के अंतर्गत अभी हमने अपना जो इकाई दो है देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास, वो लगभग भक्तिकाल तक कंप्लीट कर लिया था और भक्तिकाल से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं वो हम आज देखने वाले हैं इस वीडियो में। लगभग ये हमारा पहला भाग है, इसमें 25 से 30 प्रश्नों को हम discuss करेंगे। और अगर आपने अभी तक भक्तिकाल से रिलेटेड हमारे पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उन्हें भी चेक कर सकते हैं। इकाई दो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है, आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या एक। पहला प्रश्न है देखिए, नलियार दिव्य प्रबंधनम शीर्षक से आलवार संतों के पदों को कितने भागों में संकलित किया गया है। सबसे पहली बात तो ये है देखिए, नालियार दिव्य प्रबंधनम जो ग्रंथ है ये किसका था? आलवार संतों के जो पद थे इसमें संग्रहित थे और इसमें जो कितने पद हैं देखिए, चार हजार पद इस ग्रंथ में है नलियार दिव्य प्रबंधनम में। और कितने भागों में इसको संकलित किया गया है यह प्रश्न है। तो देखिए इसको जो भागों में संकलित किया गया है सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर एक, चार। तो इसके जो चार भागों में इसको संकलित किया गया है और किसने किया है ये देखिए, इसको किया है रंगनाथ मुनि ने। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि रंगनाथ मुनि ने इसको चार भागों में क्या किया है, संकलित किया है। और रंगनाथ मुनि कौन थे देखिए, जो महिला भक्त थी आंडाल जिसका नाम था, वे इसको क्या मानती थी, रंगनाथ मुनि को अपना पति मानती थी और इन्होंने दिव्य प्रबंधनम को चार भागों से संकलित किया है। क्लियर है? तो ये था पहला प्रश्न। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या दो है देखिए, आलवारों ने आराधना की है। तो देखिए आलवार जो थे ये कहाँ के थे, दक्षिण के थे और ये किसको मानते थे, ये वैष्णव थे। और आलवारों की संख्या संख्या कितनी है देखिए, इनकी संख्या है बारह और ये वैष्णव धर्म को मानते थे। इसके आधार पर राम, कृष्ण, वराह, तो ये तीन हो सकते हैं कि ये इनकी आराधना करते थे। यहाँ पर देखिए कूट में कहीं भी तीन नहीं दिया है, तो एक तीन हो सकता है, दो या एक, या फिर एक या दो। तो सही उत्तर क्या होना चाहिए? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा कि आलवारों ने जो आराधना की है वो करते थे कृष्ण और राम की आराधना। हालांकि वराह अवतार किसका माना जाता है, विष्णु का अवतार माना जाता है, लेकिन आलवारों ने इसकी पूजा नहीं की है। सिंपली आपका कृष्ण और राम ही इसमें दो हैं, तो विकल्प नंबर सी इसका सही होगा, एक और दो इसका सही उत्तर होना चाहिए। देखिए आलवारों की संख्या जब की कितनी थी, बारह थी, और नयनारों की संख्या कितनी थी, उनकी संख्या थी सिक्सटी थ्री, ठीक है ना। तो जो आलवार थे ये विष्णु की पूजा करते थे, इसीलिए इनका नाम वैष्णव पड़ा है। और जो नैनार थे वो क्या थे? वो शैव थे। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तीन, ग्रियर्सन के अलावा किसने भक्तिकाल को ईसाइयत की देन कहा है? तो देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन, ये हम सब जानते हैं कि इन्होंने क्या कहा है, भक्तिकाल को ईसाइयत की देन कहा है। लेकिन इनके अलावा दो अन्य नाम हैं जिन्होंने क्या कहा है, इसको ईसाइयत की देन कहा है। क्या वो ग्रियर्सन हैं, स्मिथ हैं, वेबर हैं या कैनेडी हैं? तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये होगा वेबर और कैनेडी। तो मतलब विकल्प नंबर तीन और चार डी इसका सही उत्तर होगा कि इन दोनों ने भी क्या कहा है कि जो भक्तिकाल है वो ईसाइयत की देन है और भक्तिकाल को हिंदी साहित्य के इतिहास में स्वर्णिम युग के नाम से जाना जाता है। तो ये चीज़ भी हमें पता होनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चार है, देखिए रामानुजाचार्य के पूर्ववर्ती आचार्यों का सही क्रम बताएं। तो देखिए रामानुजाचार्य से पहले जो आचार्य थे वो सबसे पहले इसमें किसका नाम आता था, जो हमने अभी पढ़ा, जो नाम था रंगनाथ मुनि, जिन्होंने जो आलवार थे उनके ग्रंथों को या उनके पदों को चार भागों में संकलित किया था दिव्य प्रबंधनम में, और वही सबसे पहले आएंगे रंगनाथ मुनि। उसके बाद दूसरे नंबर पर पुंडरीकाक्ष हैं, फिर राममिश्र और आखिर में आएंगे इसमें यमुनाचार्य। तो ये वाला क्रम इसका बिल्कुल सही होगा। इसके बाद आगे आएंगे आपके रामानुजाचार्य। ठीक है, फिर ये परंपरा आप देखेंगे कि रामानुजाचार्य से लेकर के आगे तक जो आपके रामानंद से लेकर के कबीर, तुलसी, सूर, ये आपको क्रम वाइज याद करने पड़ेंगे, क्योंकि कई बार परीक्षा में इस तरीके से इनका जो क्रम है वो पूछा जाता है। तो यहाँ पर हमने जो पूर्व के हैं, देखिए प्रारंभिक है, उनको रख दिया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पाँच, असंगत कथन बताइए। तो देखिए आज जितने भी प्रश्न मैंने आपको रखे हैं वो बिल्कुल यूजीसी के पैटर्न के आधार पर ही रखे हैं कि इस तरीके के ही प्रश्न पूछे जाते हैं ugc net की परीक्षा में। देखिए ऐसे आपको कथन दिए जाएंगे, उनमें से ही पूछा जाएगा संगत या असंगत आपने देखना है। तो यह देखिए आलवार संत कवि थे, इनका संबंध दक्षिण भारत के केरल से था, तो ये बिल्कुल सही बात है और इनकी संख्या बारह थी, बिल्कुल करेक्ट है। आलवारों में सर्वाधिक लोकप्रिय नम्मालवार हैं, इनका अन्य नाम परांकुश भी विख्यात है। तो ये भी सही बात है कि आलवारों में जो सर्वाधिक लोकप्रिय थे नम्मालवार थे और इनका जो दूसरा नाम है देखिए परांकुश, और इसके साथ साथ इनको षटकोप भी कहा जाता है। देखिए षटकोप के नाम से भी इनको जाना जाता है। जो षटकोप नाम है इनका देखिए वो क्या है, इनका संस्कृत का नाम है और षटकोप के अलावा परांकुश भी विख्यात है इनका नाम। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और ये पांचवें आलवार संत थे। आगे है देखिए कि आलवारों में एकमात्र महिला आंडाल थी और यह सातवें आलवार कुलशेखर की पुत्री थी। तो ये वाला कथन क्या है, ये गलत है। आलवारों में एकमात्र महिला भक्त आंडाल थी, यहाँ तक ये क्या है, यहाँ तक तो सही है, लेकिन सातवें आलवार की ये पुत्री नहीं थी। ये आठवें जो आलवार हुए हैं देखिए आठवें कौन थे, पेरो आलवार या फिर पेरियालवार जिनको कहा जाता है, और उनका जो संस्कृत नाम है देखिए विष्णु चरित, तो उनकी ये पुत्री मानी जाती हैं। और खुद कितने नंबर पर था इनका? ये थी नौवें नंबर पर आंडाल। और ये महिला थी और इनका जो संस्कृत नाम है देखिए वो गोदा है और साथ ही साथ इन्हें दक्षिण की मीरा के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी चीज़ हो गई आपके जितने भी आलवार संत थे। आखिरी जो भाग है देखिए दिव्य प्रबंधन के संकलनकर्ता रंगनाथ मुनि थे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वो वाली बात क्लियर होगी जो पहले प्रश्न में हमने छोड़ी थी। इन्होंने इसे चार भागों में संकलित किया, तो ये बात भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो तीसरा विकल्प इसमें क्या था, बिल्कुल गलत विकल्प होगा। ठीक है, और एक और चीज़ है देखिए, जितने भी आपके जो दक्षिण के लोग रहे हैं या दक्षिण के जो कवि रहे हैं वो सब के सब निम्न जाति थे से थे। और कई बार परीक्षा में ये भी पूछा जाता है कि जो आपके दक्षिण भारत में या भक्ति के जो स्तोत्र स्त्रोता थे जिन्होंने भक्ति का आविर्भाव किया वो मैक्सिमम क्या थे, किस जाति से संबंध थे, निम्न जाति से था या उच्च वर्ग से थे, ये भी पूछा जाता है। तो वो निम्न वर्ग से संबंध रखने वाले थे। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या छः है, हिंदी में भक्ति साहित्य का प्रवर्तन किसने किया? तो देखिए अगर पूछा होता कि निर्गुण भक्ति के निर्दिष्ट प्रवर्तक कौन थे, तो वो थे कबीर। ये किसने कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। यहाँ पर प्रश्न पूछा है हिंदी भक्ति साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन किसने किया, तो ये माना जाता है देखिए कहाँ से, नामदेव से। तो संत नामदेव का संबंध कहाँ से था? ये महाराष्ट्र से थे और इन्होंने ही भक्ति का एक तरीके से आविर्भाव किया है। तो कबीर स्वयं भी कहते हैं देखिए भक्ति द्राविड़ी उपजे लाए रामानंद, तो ये चीज़ भी क्या है, महत्वपूर्ण है। और विसोबा खेचर के ये शिष्य थे, इनके गुरु का नाम क्या था, विसोबा खेचर। रैदास संत कवि थे और संत जो ज्ञानेश्वर हैं ये अलग हैं। ठीक है, अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। देखिए कबीर की भाषा को खिचड़ी भाषा किसने कहा है? तो देखिए कबीर से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे कोई भी हिंदी से संबंधित परीक्षा हो। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा है कि कबीर की भाषा को खिचड़ी भाषा किसने कहा है? तो देखिए खिचड़ी भाषा जो इनकी भाषा को कहा है, ये कहा है राम कुमार वर्मा ने। जबकि रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं, देखिए इन्होंने इनकी भाषा को क्या कहा है, सदोकड़ी भाषा कहा है। और इन राम विलास शर्मा और रामस्वरूप चतुर्वेदी ने इनकी भाषा के संबंध में कोई भी कथन नहीं कहा है। तो दो जो महत्वपूर्ण थे, रामकुमार वर्मा और रामचंद्र शुक्ल, वो मैंने आपको बता दिए हैं। और इसके साथ ही साथ इनकी जो पंचमेल खिचड़ी कहा है देखिए वो बाबू श्याम सुंदर दास जी ने कहा है कबीर की भाषा को। और हजारी प्रसाद द्विवेदी का तो आप जानते ही हैं कि इन्होंने इन्हें वाणी का डिक्टेटर कहा है। तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है कबीर की भाषा से संबंध में। आगे प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या आठ, ज्ञान समुद्र किसकी रचना है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, सुंदरदास। तो सुंदरदास की जो रचनाएं हैं देखिए वो कौन कौन सी हैं, एक तो ज्ञान समुद्र है, दूसरी इनकी सुंदर विलास है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होना चाहिए, सुंदरदास होना चाहिए। और सुंदरदास ही माने जाते हैं कि सबसे ज़्यादा शिक्षित थे किन में, जो आपके जितने भी संत कवि हुए हैं उनमें सबसे ज़्यादा शिक्षित किसको माना जाता है, सुंदरदास जी को ही माना जाता है। और ये सबसे छोटे भी हैं। ठीक है, पंद्रह सौ छियानवे में इनका जन्म हुआ था।
एंड जो मलूकदास हैं, देखिए मलूकदास की जो रचना है वो है रतन खान और ज्ञानबोध, भक्ति विवेक और भक्तवच्छावली एटसेट्रा एटसेट्रा, ध्रुव चरित, है ना। तो ये किसकी रचना है? ये मलूकदास की हैं। और गुरु अर्जुन सिंह, गुरु अर्जुन सिंह की जो रचनाएं हैं वो भी कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। इनकी जो रचना है देखिए सुखमनी और बावन आखिरी, तो ये गुरु अर्जुन सिंह की हैं। और दादू दयाल से रिलेटेड भी इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो पूछी गई हैं। इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो कौन सी है? हरडेवाणी और अंगवधु। तो अंगवधु और हरडेवाणी इनको बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी आपने याद रखना है कि अंगवधु किसकी है? दादू दयाल की है। तो ये हो गया प्रश्न संख्या आठ। अगला प्रश्न है देखिए, सुमिलित करने को कहा गया है कि इस तरीके से आपको प्रश्न पूछे जाते हैं नेट की परीक्षा में ही कि एक तरफ आपको रचनाकार होंगे, दूसरी तरफ उनकी रचनाएं होंगी, या फिर एक तरफ पंक्तियां होंगी उनके जो कथनकार हैं कि किसने कही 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 हैं वो, ऐसे आपको प्रश्न दिए जाते हैं। तो प्रबंध चिंतामणि जैनाचार्य मेरुतुंग की है, रणमल छंद श्रीधर की है, जो भक्ति कालीन जो वीर काव्य है उसके अंतर्गत हमने इसको पढ़ा था कि जो ईडर के राजा रणमल थे उनकी वीरता का इसमें वर्णन किया गया है। फिर उसके बाद देखिए जयचंद प्रकाश, तो ये किसकी है? मधुकर, जयचंद प्रकाश किसकी है? देखिए ये भट्ट केदार की है। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि दोनों एक तरीके की ही रचना है। एक जयचंद प्रकाश है, तो जयचंद प्रकाश किसकी है? वो भट्ट केदार की है। अगर जय मयंक जस चंद्रिका की बात करें तो ये किसकी है? मधुकर कवि की है। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। देखिए ए के साथ जहाँ पर दो है और दो के साथ एक होगा, तीन के साथ चार और चार के साथ तीन, तो ये इसका सही उत्तर होगा। तो इसमें आपने इन दो पंक्तियों में कंफ्यूज नहीं होना है, इनकी रचनाओं में कंफ्यूज नहीं होना है। प्रश्न संख्या दस है, देखिए पराजय के बाद व्यक्ति अपनी आध्यात्मिक श्रेष्ठता प्रदर्शित करना चाहता है, यही मनोवृत्ति भक्ति आंदोलन का स्रोत है, यह कथन किसका है? तो देखिए पराजय की बात कई बार हम शुक्ल की ओर जा सकते हैं क्योंकि उन्होंने भी कहा था कि हिंदुओं के सामने ही उनके मंदिर वगैरह तोड़े जाते थे, तो उनके पास आ, क्या था, कोई भी रास्ता नहीं था ईश्वर के जाने के सिवाय, मतलब एक तरीके से वो निराश और हताश हो गए थे। लेकिन यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसका उत्तर नहीं होगा। बहुत बार विद्यार्थी ये करते हैं कि उन्हें क्या होता है कि कुछ भी पता नहीं होता और वो शुक्ल की ओर राम नाम लेके चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये बात किसने कही है? देखिए बाबू गुलाब राय ने कही है। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। इन्होंने क्या कहा था कि पराजय के बाद व्यक्ति क्या करता है, आध्यात्मिक श्रेष्ठता प्रदर्शित करने के लिए ही क्या करता है, भक्ति की ओर प्रवृत्त होता है, ईश्वर का ही सहारा लेता है। जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी क्या कहते हैं, देखिए इन्होंने कहा था कि ये स्वाभाविक प्रक्रिया है कि इसका आना वैसा ही स्वाभाविक है जैसे ये आई है। ठीक है, आगे है देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का प्रथम कवि किसे माना है? तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल सीधा सा पूछा गया है, तो ये कुतुबन को मानते थे और इनकी जो मृगावती है पंद्रह सौ एक में, उसे इन्होंने क्या माना है, ये पहली सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृति माना है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बारह, साहित्य लहरी की विषय वस्तु क्या है? तो देखिए साहित्य लहरी की जो विषय वस्तु है वो है नायिका भेद, विकल्प नंबर एक इसका सही होगा। जबकि निर्गुण का निर्गुण का खंडन ये किसमें है? ये इन्होंने भ्रमर गीत में किया है। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या तेरह है, देखिए स्थापना और तर्क। तो इस तरीके का प्रश्न भी ugc net की परीक्षा में आप देखते हैं कि पूछे ही जाते हैं लगभग पाँच या सात। तो भक्ति और प्रेम दोनों में समर्पण का तत्व समान है। तो इन प्रश्नों को करने की ट्रिक भी मैंने बताई है और हमने प्लेलिस्ट भी बनाई है स्थापना और तर्क के नाम से। हालांकि वहाँ पर ज़्यादा हमारी वीडियोज़ इसके ऊपर अभी तक नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें हमने बहुत सारे इनकी जो स्थापना और तर्क वाले प्रश्न हैं उनको कवर अप किया हुआ है और किस तरीके से इनको किया जाता है वो चीज़ भी अच्छे से बताई है कि अगर स्थापना को सही तरीके से जो चीज़ स्थापना में बताई गई है वही तर्क में है तो आपके कहीं ना कहीं चांसेस हो जाते हैं दोनों के सही या गलत होने के। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए जैसे भक्ति और प्रेम दोनों में समर्पण का तत्व समान है। तो देखिए बात किसके कर रहे हैं, ये भक्ति और प्रेम की। ये दोनों में क्या है, समर्पण का भाव मांगते हैं। भक्ति में ईश्वर के प्रति समर्पण भाव नहीं होगा तो हम भक्ति नहीं कर सकते, और प्रेम में भी यही चीज़ है कि प्रेमी या प्रेमिका के प्रति हमें अगर समर्पण का भाव नहीं है तो हमारा प्रेम जो है वो सफल नहीं हो सकता। बिल्कुल सही बात है स्थापना वाली। अब तर्क में देखिए क्या कहते हैं ये कि भक्ति और प्रेम स्व के परित्याग से संभव है। तो समर्पण होगा, देने का चीज़ होगी तो स्व का परित्याग ही करना पड़ेगा ना, अपनी बात नहीं करनी पड़ेगी बल्कि दूसरों के लिए ही सोचना पड़ेगा। तो दोनों कथन यहाँ पर क्या हैं, बिल्कुल सही हैं। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, असंगत युगम कौन सा है? देखिए असंगत पूछा गया है, बरवे रामायण तुलसीदास का, ठीक है, विज्ञान गीता केशवदास, ठीक है, और ज्ञानबोध सुंदरदास। तो ये हमने अभी ही पढ़ा था थोड़ी देर पहले ही कि जो ज्ञानबोध किसकी कृति है, ये है आपकी सुंदर जो मलूकदास जी हैं उनकी रचना। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने क्या बताया है कि ये सुंदरदास की है, तो ये वाला इसमें ऑटोमेटिकली गलत हो जाएगा। और बरवे नायिका भेद क्या है, ये रहीम की रचना है और इसी से प्रभावित होकर इन्होंने बरवे नायिका लिखी थी तुलसीदास जी ने, और ये दोनों आपस में क्या थे, मित्र थे, रहीम और तुलसीदास। ठीक है, आगे है देखिए प्रश्न संख्या पंद्रह, साधना के क्षेत्र में जो ब्रह्म है साहित्य के क्षेत्र में वही रहस्यवाद है। ये कथन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, तो यहाँ पर सही होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या सोलह, अवधि में रचित रचना नहीं है। तो अवधि में जो रचित रचना पद्मावत बिल्कुल अवधि में ही रची गई है और मधुमालती भी अवधि की है। कवितावली और पार्वती मंगल दोनों रचनाएं किसकी हैं, ये दोनों तुलसीदास की ही रचनाएं हैं। अब हमने इनमें से देखना है कि इनमें से कौन सी रचना ऐसी है जो क्या है, हमारी अवधि में रचित नहीं है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा कवितावली, और पार्वती मंगल भी किसमें है, ये अवधि में रचित नहीं है, रचित है। ठीक है, तो कवितावली की भाषा क्या है देखिए, ये है आपकी ब्रज भाषा में। तो तुलसी की जो रचनाएं हैं, जितनी भी इनकी रचनाएं हैं, उनको याद करने की ट्रिक मैंने बताई थी, आप चाहें तो प्लेलिस्ट में उसको देख सकते हैं, है ना, या फिर भक्तिकाल से रिलेटेड जो भी हमारे वीडियो हैं, तुलसीदास के ऊपर लगभग हमने दो या तीन लेक्चर तैयार किए हैं, वहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं कि तुलसी की जितनी भी कृतियाँ हैं इनको आप किस तरीके से अलग-अलग भाषाओं के ज़रिए कि किस रचना की क्या भाषा है वो आप ईजिली बस दो सेकंड में ही उसको समझ जाएंगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपने इसको भी याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह, सर्वव्यापी एक कुम्हारा जाकी महिमा आर न पारा, हिंदू तुर्क का एक है कर्ता एक है ब्रह्म सबन का भरता। यह पंक्ति किसकी है? तो देखिए ये प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछा गया था, जो आपके दो हज़ार दस से पहले के प्रश्न पत्र थे उनमें ये प्रश्न था। एंड इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो है मलूक दास। तो इनकी ये कृति, इनकी रचना या इनकी पंक्तियां ये हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, चंदायन को लोर कथा या लोर कहा के नाम से किसने अभिहित किया? तो देखिए चंदायन मुल्ला दाऊद की रचना है और तेरह सौ उन्यासी में इसको रचा गया था और अवधि भाषा में ये रचित मानी जाती है। ठीक है, और इसके लोर कहा क्यों कहा जाता है लोर कथा? क्योंकि इसमें लोरिक और चंदायन की जो कथा सुनाई गई है। और ये कहा है देखिए माता प्रसाद गुप्त ने, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, माता प्रसाद गुप्त ने इसको लोर कहा नाम से अभिहित किया है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या उन्नीस, नंददास की किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से है? तो देखिए नंददास की जो रचना है नायक नायिका भेद से संबंधित वो कौन सी है? इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, रसमंजरी नायक नायिका भेद से है। अगर हम रास पंचाध्यायी की बात करें तो इसमें क्या है देखिए कृष्ण की रासलीला का वर्णन है इसमें। ठीक है, जबकि आपका जो दूसरा है देखिए भंवर गीत, तो इसमें जो निर्गुण और सगुण का क्या है वाद विवाद संवाद बताया गया है, तुलसी और सॉरी उद्धव और किसका गोपियों का संवाद इसमें बताया गया। श्यामा सगाई में प्रभु कृष्ण की सगाई मतलब श्यामा सगाई इसमें बताई गई है। तो ये था नंददास की रचना का संबंध नायिका नायिका नायक नायिका से रसमंजरी से। क्लियर है। आगे है देखिए प्रश्न संख्या बीस, किस भक्तिकालीन वीर काव्यात्मक कृति में राणा प्रताप का यशोगान हुआ है? तो देखिए राणा प्रताप का जो यशोगान हुआ है वो किस रचना में हुआ है, ये प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, विरुद्ध छिहत्तरी में। तो विरुद्ध छिहत्तरी किसकी रचना है देखिए ये है दुरसाजी आढ़ा की कृति और इसमें छिहत्तर इनके जो है छंद संख्या कितनी है उसमें छिहत्तर है। और ये हम पहले भी पढ़ पढ़ चुके थे कि दोहा छंद में इसको लिखा गया है, तो कितने हैं छिहत्तर हैं। और इसमें इन्होंने महाराणा प्रताप का यशोगान किया हुआ है। इसके अलावा जो रणमल छंद है, देखिए श्रीधर की रचना है और इसमें जो ईडर के राजा रणमल राठौर हैं उनका और पाटन के जो सूबेदार जफर खां हैं उनके बीच युद्ध का जो वर्णन इन्होंने सत्तर छंदों में किया है श्रीधर जी ने। और क्याम खां रासो जो है ये देखिए ये न्याम, न्यामत खाजान की जो है कृति मानी जाती है, सोलह सौ चौंतीस में रची गई थी और इसमें क्याम खां चौहान के वंशजों का युद्ध वर्णन इसमें बताया गया है। जबकि रतन रासो किसकी कृति है, देखिए ये कुंभकर्ण की कृति है और इसकी रचना भी सोलह सौ कब हुई है, चौबीस में हुई है और इसमें रतलाम के महाराजा रतन सिंह की प्रशस्ति का वर्णन किया गया है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। जो भक्तिकालीन वीर काव्यात्मक कृतियाँ हैं देखिए ये सब की सब, और ये आपके गौण काव्य के अंतर्गत आते हैं। इसके ऊपर भी हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 21। तुलसीदास ने किस कृति की रचना सूर के अनुकरण पर की है? तो देखिए सूरदास के अनुकरण पर उन्होंने जो कृति की रचना की है वो है आपका विकल्प नंबर तीन, इसका सही उत्तर होगा गीतावली। तो इसकी रचना इन्होंने किसके अनुकरण पर की है? सूरदास के अनुकरण पर की है। आगे है देखिए प्रश्न संख्या 22, स्थापना और तर्क वाला फिर से है। कृष्ण ही लोगों की श्रद्धा की अपनी ओर अधिक खींचता है, सॉरी करुणा ही लोगों की श्रद्धा को अपनी ओर खींचती है क्योंकि करुणा का विषय दूसरों का दुख नहीं है। तो यहाँ पर देखिए करुणा ही लोगों की श्रद्धा को अपनी ओर खींचती है, तो ये कथन क्या है, गलत है। लोगों को अपनी ओर आकर्षित न सिर्फ करुणा ही करेगी बल्कि दो दूसरी चीज़ें हैं, किसी का अच्छा व्यक्तित्व होता है वो भी हमें दूसरी ओर क्या करता है, आकर्षित करता है। तो अपने आप में ये जो है हमारा गलत है, जो स्थापना है वो गलत है। दूसरी पंक्ति ये कहते हैं कि क्योंकि करुणा का विषय दूसरों का दुख नहीं है, तो ये बात बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि करुणा का विषय जब कोई दूसरा दुखी होगा तभी हमारे मन में उसके प्रति दया भाव आएगा और दया से ही क्या है, करुणा का संबंध है, ठीक है ना। तो इसलिए ये दोनों कथन क्या हैं, दोनों के दोनों गलत हैं। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। कुतुबन कृत मृगावती को सूफी प्रेमाख्यानक परंपरा का प्रथम काव्य किसने माना है? तो ये बात हमने पहले भी कर ली थी, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने माना है। रिपीट हो गया ये प्रश्न। आगे देख लेते हैं हम प्रश्न संख्या चौबीस। तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है कि उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ सफल निर्वाह किया है। तो देखिए तुलसी के संबंध में यह कथन किसका है? तो यह कथन कहा था रामस्वरूप चतुर्वेदी ने। और तुलसी के संबंध में जितने भी कथन कहे हैं वो भी अभी हमने लेटेस्ट लगभग कुछ दिन पहले ही अपने जो इकाई दो हम कर रहे थे भक्तिकाल, वहाँ पर हमने अच्छे से किया है कि किस आलोचक ने तुलसीदास के संबंध में क्या कथन कहा है। आप चाहें तो उनको भी देख सकते हैं। तो ये वाला कथन रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा है। चलिए आगे है देखिए प्रश्न संख्या पच्चीस।
यदि वात्सल्य और श्रृंगार के पदों को निकाल भी दिया जाए तो हिंदी साहित्य में सूर का नाम अमर रखने के लिए भ्रमर गीत ही काफ़ी है। यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। तो सूर के संबंध में तो मैं हमेशा ये चीज़ कह रहा हूँ पहले से ही, सूर, तुलसी, जायसी और कबीर, इनके संबंध में कौन से विद्वान क्या कहते हैं, ये प्रश्न कई बार बनते हैं और हमेशा ही पूछे जाते हैं, इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर शुक्ल होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 26, जुगलमान चरित्र किसकी रचना है? तो ये आपके जो कृष्ण कवि हैं देखिए उनके ऊपर भी हमारा कंप्लीट लेक्चर है, वो भी आप देख सकते हैं। जुगलमान चरित्र जो है देखिए ये है आपके कृष्णदास की रचना। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। और कृष्णदास को ही किस नाम से जाना जाता है? अधिकारी के नाम से जाता है, जाना जाता है, जो कहाँ पर थे? आपके अष्टछाप कवियों में एक थे, प्रमुख माने जाते हैं। और इन्हीं के डर के कारण जो आपके सूरदास जी थे वो छोड़ के चले गए थे। कौन सा? श्रीनाथ जी के मंदिर को छोड़ के चले गए थे। ठीक है, आगे है देखिए प्रश्न संख्या 27, जायसीकृत पद्मावत है। तो पुराण काव्य भी नहीं है, धर्म काव्य भी नहीं है, चंपू काव्य भी नहीं है, रूपक काव्य ये होगा। ठीक है, चंपू काव्य का मतलब क्या है कि जिसमें गद्य और पद्यात्मक शैली में जो लिखा जाता है, लेकिन ये चीज़ें इसमें नहीं है, तो रूप काव्य ये महाकाव्य है। ठीक है, विकल्प नंबर तीन इसका सही होगा। ये भी प्रीवियस ईयर के पेपर में प्रश्न पूछा गया था, इस तरीके से भी प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है। आगे है देखिए प्रश्न संख्या सत्ताईस, मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न में किन भक्त कवियों को स्थान नहीं दिया है? तो देखिए मिश्र बंधु विनोद और हिंदी नवरत्न, ये दो रचनाएं मिश्र बंधुओं की हैं और इनमें से किस कवियों को ये स्थान नहीं दिया जो भक्तकालीन प्रतिष्ठित कवि हैं, इन्होंने सिर्फ दो को ही उसमें स्थान दिया है, नौ कवि उसमें टोटल हैं। और यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या अट्ठाईसवें में विकल्प नंबर क्या है, एक, एक और चार, तीन और चार, एक और तीन या फिर दो और चार। तो देखिए इन्होंने जो हिंदी नवरत्न में स्थान नहीं दिया था वो था कबीर और जायसी को। विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। तुलसी और सूर को इन्होंने हिंदी नवरत्न में स्थान दिया है, जबकि कबीर और जायसी को इसमें नहीं स्थान दिया गया है। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या उनतीस से देखिए, राम भक्ति में रसिक भाव का समावेश किसने किया? देखिए राम भक्ति में रसिक भाव का समावेश ये किया था अग्रदास जी ने, और इन्हीं को रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक भी माना जाता है और अग्र अली के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। किसमें? तुलसीदास, इसमें राम भक्ति परंपरा में अग्र अली के नाम से। ध्रुवदास ये क्या है? ये आपके राधा वल्लभी संप्रदाय के अंतर्गत आने वाले कवि हैं। ठीक है, जबकि विष्णुदास और नाभादास इसमें नहीं आएंगे। आज का आखिरी प्रश्न है देखिए, कविता करके तुलसी न लसे उपरोक्त पंक्ति तुलसी के संबंध में किसने कही है? तो देखिए ये वाली जो पंक्ति तुलसीदास के संबंध में कही है, ये कही है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने। ठीक है, विकल्प नंबर दो इसका बिल्कुल सही उत्तर होना चाहिए। तो ये थे पूरे के पूरे तीस प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कहीं कुछ गलती हो गई हो या कुछ आपको डाउट्स लग रहे हैं या फिर अन्य चीज़ें हैं जो आप महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो बताना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। वहाँ पर भी हम बहुत सारे जो क्विज़ हैं उसके ज़रिए बहुत सारे अपने प्रश्न, बहुत सारे अपने डाउट्स को क्लियर करते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।